Morning friends, welcome to my channel Studymotion. तो आज इतिहास खंड का एक महत्वपूर्ण चैप्टर भारत में राष्ट्रवाद का हम लोग study करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रथम विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध फर्स्ट वर्ल्ड वार के बारे में जानते हैं। प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? 28 जुलाई 1914 को प्रथम विश्व युद्ध स्टार्ट हो गया था। तो कब तक चला था? 1918 ईस्वी तक। 28 जुलाई 1914 को प्रथम विश्व प्रथम विश्व युद्ध स्टार्ट हो गया था और कब तक चला था? 1918 ईस्वी तक। इसमें कितने देशों ने भाग लिया था? इसमें सैंतीस कंट्री भाग लिया। कितना देश? सैंतीस देश। कितना वर्ष तक चला? तो ये चार ईयर तक चला। प्रथम विश्व युद्ध चार साल तक चला और इसमें सैंतीस देशों ने भाग लिया। चलिए आगे देखते हैं प्रथम विश्व युद्ध के प्रभाव, क्या क्या इफेक्ट हुए उस इफेक्ट के बारे में देखेंगे। युद्ध के कारण रक्षा संबंधी खर्चे में बढ़ोतरी हुई थी। युद्ध के कारण रक्षा संबंधी जो खर्च था उसमें बढ़ोतरी हुई। इसे पूरा करने के लिए कर्जे लिए गए और टैक्स बढ़ाए गए। तो रक्षा संबंधी जो खर्चे में बढ़ोतरी हुई थी तो इसको पूरा करने के लिए कर्ज लिए गए और बहुत सारे वस्तुओं का जो टैक्स था टैक्स को बढ़ाया गया। वास्तविक से ज़्यादा कर देना पड़ता था आदमी सबको। तो अतिरिक्त राजस्व जुटाने के लिए कस्टम ड्यूटी और इनकम टैक्स को बढ़ाना पड़ा। अतिरिक्त राजस्व, राजस्व भी एक प्रकार का कर है जिसको जुटाने के लिए कस्टम ड्यूटी और इनकम टैक्स को बढ़ाना पड़ा। युद्ध के वर्षों में चीज़ों की कीमतें बढ़ गई। युद्ध के वर्षों में कीमतें बढ़ गई। जितना भी सामान था सभी का कीमत बढ़ा दिया गया। 1913 से 1918 के बीच दाम दोगुने हो गए। जित, जितना भी सामान था सबका दाम दोगुना कर दिया गया। कितना से कितना के बीच? 1913 से 1918 के बीच, मतलब कि प्रथम विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध के समय। दाम बढ़ने से आम आदमी को अत्यधिक परेशानी हुई। तो सामान सबका दाम बढ़ा तो आम आदमी, जो आम जो जनता थी उसको अत्यधिक परेशानियों का सामना करना पड़ा। ग्रामीण इलाकों से लोगों को जबरन सेना में भर्ती किए जाने से भी लोगों को बहुत गुस्सा था। ग्रामीण इलाकों से सेना में जबरन भर्ती किया जाने लगा, जिससे वहाँ के ग्रामीण वासी काफ़ी गुस्सा में थे। अंदर से धधकती आग के कारण वो लोग चाहते थे कि ऐसा ना नहीं हो, जबरन सेना में हम लोगों को भर्ती नहीं किया जाए।
आगे बढ़ते हैं। भारत के कई भागों में उपज खराब होने के कारण भोजन की कमी हो गई। अब कई गाँव में उपज खराब होने के कारण भोजन की कमी हो गई, जिसके कारण भुखमरी की समस्या उत्पन्न हो गई। इन्फ्लुएंजा की महारानी ने समस्या को और गंभीर कर दिया। इन्फ्लुएंजा की महारानी, उस समय की महारानी जो थी, इन्फ्लुएंजा की समस्या को और गंभीर कर दिया। एक तो भुखमरी आ ही गई और वो महारानी ने समस्या को और गंभीर कर दिया। 1921 की जनगणना के अनुसार 1921 की जनगणना के अनुसार अकाल और महामारी के कारण 120 लाख से 130 लाख तक लोग मारे गए। इस अकाल और महामारी के कारण, अकाल और महामारी के कारण कितना लोग? 120 लाख से 120 लाख से 130 लाख लोग मारे गए। अब आते हैं सत्याग्रह का अर्थ क्या होता है। सत्याग्रह शब्द का अर्थ समझते हैं कि क्या होता है सत्याग्रह। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह के रूप में जनांदोलन का एक नया तरीका अपनाया। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह के रूप में जन आंदोलन का एक नया तरीका अपनाया। यह तरीका इस सिद्धांत पर आधारित था कि यदि कोई सही मकसद के लिए लड़ रहा हो तो उसे अपने ऊपर अत्याचार करने वालों से लड़ने के लिए ताकत की जरूरत नहीं होती। गांधी जी का विश्वास था कि एक सत्याग्रही अहिंसा के द्वारा ही अपनी लड़ाई जीत सकता है। क्या था गांधी जी का विश्वास था कि एक सत्याग्रही अहिंसा के द्वारा ही अपनी लड़ाई को जीत सकता है। ठीक, तो ये सत्याग्रह का वास्तविक अर्थ हो गया। आगे चलते हैं रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट क्या है? Rowlatt Act Imperial Legislative Council द्वारा 1919 में रॉलेट एक्ट को पारित किया गया था। किसके द्वारा? इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के द्वारा। कितना ईस्वी में? 19 मार्च 1919 ईस्वी को रॉलेट एक्ट लागू किया गया था। इसके अनुसार किसी भी संदेहास्पद व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार किया जा सकता था, परंतु उसके विरुद्ध ना कोई अपील, ना कोई दलील, ना कोई वकील किया जा सकता था। ये हमारा क्या है? रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट को पारित किया गया था कितना में? 1919 ईस्वी में। भारतीय सदस्यों ने इसका समर्थन नहीं किया था, लेकिन फिर भी यह पारित हो गया था। भारतीय सदस्य इसका समर्थन नहीं किया था, लेकिन फिर भी यह पारित हो गया था। इस एक्ट ने सरकार को राजनीतिक गतिविधियों को कुचलने के लिए असीम शक्ति प्रदान किए थे। इसके तहत बिना ट्रायल के ही राजनीतिक कैदियों को दो साल तक बंदी बनाया जा सकता था। बिना ट्रायल का ही राजनीतिक कैदियों को कितने साल तक? दो साल तक बंदी बना के रखा जा सकता था।
6 अप्रैल 1919 को रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी ने राष्ट्रव्यापी आंदोलन की शुरुआत की। कितना ईस्वी में? 6 अप्रैल 1919 को रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी ने राष्ट्रव्यापी आंदोलन की शुरुआत की। हड़ताल के आह्वान को भारी समर्थन प्राप्त हुआ। ये जो हड़ताल किए गांधी जी, तो जितना भी जनता था भारी समर्थन किया गांधी जी का। अलग-अलग शहरों में लोग इसके समर्थन में निकल पड़े। दुकानें बंद हो गई, रेल कारखानों के मजदूर हड़ताल पर चले गए। दुकानें बंद हो गई, रेल कारखानों के मजदूर हड़ताल पर चले गए। अंग्रेजी हुकूमतों ने राष्ट्रवादियों पर कठोर कदम उठाने का निर्णय लिया। अब जब सब समर्थन करने लगा राष्ट्रव्यापी आंदोलन का, तो अंग्रेजी हुकूमत राष्ट्रव्या-, राष्ट्रवादियों पर कठोर कदम उठाने का निर्णय लिया। कई स्थानीय नेताओं को बंदी बना लिया गया। महात्मा गांधी को दिल्ली में प्रवेश करने से रोका गया। कई स्थानीय नेता जो था उसको बंदी बना लिया गया और गांधी जी को दिल्ली प्रवेश के लिए मना कर दिया गया। तो यही हमारा रॉलेट एक्ट था। तो रॉलेट एक्ट के बारे में हम लोगों ने अभी देखा। अब आते हैं अगला टॉपिक है जलियांवाला बाग हत्याकांड। ये रॉलेट एक्ट कई बार बोर्ड एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, इस पर संक्षिप्त नोट लिखे। रॉलेट एक्ट काला कानून है, इस पर संक्षिप्त नोट लिखे, तो इसको आप वीवीआई कर लीजिएगा। आते हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड क्या है। जलियांवाला बाग हत्याकांड 10 अप्रैल 1919 को अमृतसर में पुलिस ने शांतिपूर्ण प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाई। कितना ईस्वी में? 10 अप्रैल 1919 को। कहाँ पे? अमृतसर में। किसने? पुलिस ने शांतिपूर्ण प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाई। इसके कारण लोगों ने जगह-जगह पर सरकारी संस्थाओं पर आक्रमण किया। इसके कारण लोगों ने जगह-जगह पर जितनी भी सरकारी संस्थाएँ थी सभी पर आक्रमण करना शुरू कर दिया। अमृतसर में मार्शल लॉ, मार्शल लॉ लागू किया गया। इसकी कमान जनरल डायर के हाथों में सौंप दी गई। इसकी कमान जनरल ओडायर के हाथों में सौंप दी गई। जलियांवाला बाग का दुखद नरसंहार 13 अप्रैल को उस दिन हुआ जिस दिन पंजाब में बैसाखी मनाई जा रही थी। 13 अप्रैल के दिन पंजाब में क्या मनाई जा रही थी? बैसाखी मनाई जा रही थी। ग्रामीणों का एक जत्था जलियांवाला बाग में लगे एक मेले में शरीक होने आया था। यह बाग चारों तरफ से बंद था। यह बाग क्या था? चारों तरफ से दीवारों से घिरा हुआ था। निकलने के रास्ते संकीर्ण थे और चारों तरफ से घिरा हुआ था और निकलने का जो रास्ता था वो काफ़ी छोटा था।
तो जनरल डायर ने निकलने के रास्ते बंद करवा दिए। अब जनरल डायर क्या किया, निकलने वाला रास्ता को भी बंद करवा दिया, भीड़ पर गोली चलवा दी और उस सभा में जितना भी आदमी था सभी पर गोली चलवा दी। इस दुर्घटना में सैकड़ों नहीं हजारों लोगों की मृत्यु हुई। सरकार का रवैया बड़ा ही क्रूर था। इससे चारों तरफ हिंसा फैल गई। इससे चारों तरफ हिंसा फैल गई। महात्मा गांधी ने आंदोलन को वापस ले लिया क्योंकि वे हिंसा नहीं चाहते थे। तो महात्मा गांधी ने आंदोलन को क्यों वापस लिया? क्योंकि वे हिंसा नहीं चाहते थे। आंदोलन के विस्तार की आवश्यकता क्या है उसको पढ़ते हैं। रॉलेट एक्ट, रॉलेट सत्याग्रह मुख्यतः शहरों तक ही सीमित था। यह गांव में नहीं पहुंचा था, यह शहर तक ही सीमित था। महात्मा गांधी को लगा कि भारत में आंदोलन का विस्तार होना चाहिए। उनका मानना था कि ऐसा तभी हो सकता है जब हिंदू और मुसलमान एक मंच पर आ जाए। जब हिंदू और मुसलमान एक मंच पर आ जाए तब ही ऐसा संभव हो सकता है। अगला टॉपिक है खिलाफत आंदोलन। खिलाफत के मुद्दे ने गांधी जी को एक अवसर दिया जिससे हिंदू और मुसलमानों को एक मंच पर लाया गया, लाया जा सकता था। प्रथम विश्व युद्ध में तुर्की की करारी हार हुई। प्रथम विश्व युद्ध में तुर्की की करारी हार हुई। ओटोमन के शासक पर एक कड़े संधि समझौते की अफवाह फैली हुई थी। ओटोमन का शासक इस्लामी संप्रदाय का खलीफा भी हुआ करता था। ओटोमन का जो शासक था वो इस्लामी संप्रदाय का क्या खलीफा हुआ करता था। खलीफा की तरफदारी के लिए बम्बई में मार्च 1919 में कहाँ पे बम्बई में एक खिलाफत कमेटी बनाई गई। क्या बनाई गई? एक खिलाफत कमेटी का निर्माण किया गया। मोहम्मद अली और शौकत अली, मोहम्मद अली शौकत अली नाम आप लोगों ने सुना होगा, मोहम्मद अली और शौकत अली नाम नाम के दो भाई इस कमेटी के नेता थे। किस कमेटी के? खिलाफत कमेटी बनाई गई, उसका नेता कौन था? मोहम्मद अली और शौकत अली, दो भाई। वे भी यह चाहते थे कि महात्मा गांधी इस मुद्दे पर जन आंदोलन करें। वे दोनों भाई भी चाहते थे कि महात्मा गांधी इस मुद्दे पर जन आंदोलन करें। 1920 में कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में खिलाफत के समर्थन में और स्वराज के लिए एक अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत करने का प्रस्ताव पारित हुआ। 1920 में कांग्रेस के किस अधिवेशन में? कोलकाता अधिवेशन। ठीक, तो चलिए आगे चलते हैं। अब असहयोग आंदोलन क्या है?
असहयोग आंदोलन। अपनी प्रसिद्ध पुस्तक स्वराज नाइनटीन नाइन उन्नीस सौ नौ में महात्मा गांधी ने लिखा कि भारत में अंग्रेजी राज इसलिए स्थापित हो सकी, भारत में अंग्रेजी राज इसलिए स्थापित हो सकी क्योंकि भारतीयों ने उनके साथ सहयोग किया था, क्योंकि भारतीयों ने उनके साथ क्या किया था, सहयोग किया था। और उसी सहयोग के कारण अंग्रेज हुकूमत करते थे। यदि भारतीय सहयोग करना बंद कर दे तो अंग्रेजी राज एक साल के अंदर चरमरा जाएगा। अगर भारतीय सहयोग करना बंद कर दे तो अंग्रेजी राज एक साल के अंदर क्या हो जाएगा, चरमरा जाएगी और स्वराज आ जाएगा। गांधी जी को विश्वास था कि यदि भारतीय लोग सहयोग करना बंद करने लगे तो अंग्रेजों के पास भारत को छोड़कर चले चले जाने के अलावा और कोई चारा होगा ही नहीं। तो असहयोग आंदोलन ये, असहयोग आंदोलन ये था। अब देखते हैं असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव, क्या-क्या प्रस्ताव थे। तो पहला प्रस्ताव क्या है, अंग्रेजी सरकार द्वारा प्रदान की गई उपाधियों को वापस ले गया, वापस करना। अंग्रेजी सरकार के द्वारा जो भी उपाधि दी गई थी उसको वापस करना। उसके बाद दूसरा प्रस्ताव, सिविल सर्विस, सेना, police, court, legislative council, legislative council और स्कूलों का बहिष्कार, इन सभी चीज़ों का बहिष्कार था इसके अंदर। उसके बाद तीसरा था विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, जितना विदेशी वस्तु है उसका बहिष्कार। अगला पॉइंट, यदि सरकार अपनी दमनकारी नीतियों से बाज न आए तो संपूर्ण अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत, संपूर्ण सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत। चलिए आगे देखते हैं आंदोलन के विभिन्न स्वरूप क्या-क्या हैं। आंदोलन के विभिन्न स्वरूप। असहयोग खिलाफत आंदोलन की शुरुआत जनवरी 1921 में हुई, जनवरी 1921 में हुई। इस आंदोलन में समाज के विभिन्न वर्गों ने शिरकत की थी और हर वर्ग की अपनी अपनी महत्वाकांक्षा थी। सबने स्वराज के आह्वान का सम्मान किया था, लेकिन विभिन्न लोगों के लिए इसके विभिन्न अर्थ थे, भिन्न भिन्न लोगों के लिए भिन्न भिन्न अर्थ थे। तो शहरों में आंदोलन किस प्रकार हुआ उसको देखते हैं। शहरों में मध्य वर्ग से आंदोलन में अच्छी भागीदारी हुई, मध्यम वर्ग से आंदोलन में अच्छी भागीदारी हुई। दूसरा पॉइंट, हजारों छात्रों ने स्कूली शिक्षा मतलब कि सरकारी स्कूल और कॉलेज छोड़ दिए, शिक्षकों ने इस्तीफा दे दिया, वकीलों ने अपनी वकालत छोड़ दी। अब स्कूल और कॉलेज छोड़ दिए स्टूडेंट्स, शिक्षक इस्तीफा दे दिए, वकील वकालत छोड़ दिए। अब तीसरा पॉइंट देखते हैं, मद्रास को छोड़कर अधिकांश राज्यों में काउंसिल के चुनावों का बहिष्कार किया गया। मद्रास के छोड़ के अधिकांश राज्यों में काउंसिल के चुनाव का क्या किया गया? बहिष्कार किया गया, बहिष्कार किया गया। मद्रास की जस्टिस पार्टी में ऐसे लोग थे जो ब्राह्मण नहीं थे। जस्टिस, जस्टिस पार्टी में ऐसे लोग कौन थे जो ब्राह्मण नहीं थे? तो उनके लिए काउंसिल के चुनाव एक ऐसा माध्यम था जिससे उसके हाथ में कुछ सत्ता आ जाती, ऐसी सत्ता जिस पर केवल ब्राह्मणों का नियंत्रण था। जिस पर केवल किसका नियंत्रण था? ब्राह्मणों का नियंत्रण था। चलिए आगे देखते हैं अगला पॉइंट। अगला पॉइंट है विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार हुआ, शराब की दुकानों का घेराव किया गया, विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई। 1921 से 1922 तक विदेशी कपड़ों का आयात घटकर आधा हो गया। आयात 102 करोड़ रुपये से घटकर संतावन करोड़ रह गया। कितना? 102 करोड़ से घटकर संतावन करोड़ रह गया। विदेशी कपड़ों के बहिष्कार से भारत में बने कपड़ों की मांग बढ़ गई। अब विदेशी कपड़ों का बहिष्कार हुआ तो भारत में जितना भी छोटे तबके के आदमी कपड़ा बनाते थे उनका मांग बढ़ गया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या है आंदोलन में सुस्ती आने के कारण? आंदोलन में जो सुस्ती आया उसका क्या कारण था उसको देखते हैं। पहला कारण क्या है? मिल में बने कपड़ों की तुलना में खादी महँगी पड़ती थी। मिल में जो कपड़ा बनता था उसके तुलना में खादी कपड़ा काफ़ी महँगा पड़ता था। गरीब लोग खादी को खरीदने में समर्थ नहीं थे। गरीब लोग खादी कपड़ा को खरीदने में समर्थ नहीं थे। दूसरा है अंग्रेजी संस्थाओं के बहिष्कार से विकल्प के तौर पर भारतीय संस्थाओं की कमी की समस्या उत्पन्न हो गई। ऐसी संस्थान बहुत धीरे धीरे पनप पा रहे थे, बहुत धीरे धीरे पनप पा रहे थे। शिक्षक और छात्र दोबारा स्कूलों में जाने लगे। इसी तरह वकील भी अपने काम पर वापस लौटने लगे। तो यही आंदोलन के, आंदोलन के सुस्ती का कारण था। चलिए आगे देखते हैं गांव में किस प्रकार विद्रोह हुआ। गांव में विद्रोह, शहरों के बाद गांव में भी असहयोग आंदोलन फैलने लगा। भारत के विभिन्न भागों के किसान और आदिवासी भी आंदोलन में शामिल हुए। अब शहर के भांति गांव में भी असहयोग आंदोलन फैलने लगा और भारत के विभिन्न भागों के किसान और आदिवासी भी इस आंदोलन में भाग लेने लगे। अब अवध, अवध में बाबा रामचंद्र ने किसान आंदोलन की अगुवाई की। अवध में बाबा रामचंद्र, कौन? बाबा रामचंद्र ने किसान आंदोलन की अगुवाई की।
यह एक संन्यासी थे जिन्होंने पहले बंधुआ मजदूर के तौर पर फिजी में काम किया था। तालुकदारों और जमींदारों से अधिक मालगुजारी मांगे जाने के विरोध में किसान उठ खड़े हुए। जमींदारों से अधिक मालगुजारी मांगे जाने विरोध में किसान उठ खड़े हुए थे। किसानों की मांग थी कि मालगुजारी कम कर दी जाए, बेगार को समाप्त किया जाए और कठोर जमींदारों का सामाजिक बहिष्कार किया जाए। कठोर जो जमींदार है, जो ज़्यादा लगान चाहता है, उसको क्या किया जाए, उसका बहिष्कार किया जाए। जून 1920 में जवाहरलाल नेहरू, जून 1920 में जवाहरलाल नेहरू ने गांवों का दौरा करना शुरू कर दिया था। वह किसानों की समस्या समझना चाहते थे। अक्टूबर में अवध किसान सभा का गठन हुआ। इसकी अगुवाई जवाहरलाल नेहरू, बाबा रामचंद्र और कुछ अन्य लोग कर रहे थे। जवाहरलाल नेहरू, बाबा रामचंद्र, कुछ अन्य लोग कर रहे थे। तो आ, अपने आप को किसानों के आंदोलन से जोड़कर कांग्रेस अवध के आंदोलनों को एक व्यापक असहयोग आंदोलन के साथ जोड़ने में सफल सफल हो पाए। कई स्थानों पर लोगों ने महात्मा गांधी का नाम लेकर लगान देना बंद कर दिया था। कई स्थानों पे तो ग्रामीण लोगों ने महात्मा गांधी का नाम लेकर क्या क्या लगान देना बंद कर दिया था। अब आते हैं आदिवासी किसान। महात्मा गांधी के स्वराज का आदिवासी किसानों ने अपने ही ढंग से मतलब निकाला था। आदिवासियों को जंगल में पशु चराने, वहाँ से फल लकड़ियाँ इकट्ठा करने से रोका जाता था। पशु चराने और फल लकड़ियाँ इकट्ठा करने से रोका जाता था। जंगल से संबंधित नए कानून उनकी आजीविका के लिए खतरा साबित हो रहे थे। सरकार उन्हें सड़क निर्माण में बेगार करने के लिए बाधित कर रही थी। सरकार उन्हें सड़क निर्माण करने के लिए भी नहीं दे रहा था। आदिवासी क्षेत्रों से कई विद्रोही हिंसक हो गए और कई बार अंग्रेजी अफसरों के विरुद्ध, कई बार अंग्रेजी अफसरों के विरुद्ध जो है युद्ध भी छेड़ दिया। आते हैं बगानों में स्वराज। इंडियन एमिग्रेशन एक्ट 1859 के अनुसार चाय के बागानों में काम करने वाले मजदूरों को बिना अनुमति के बागान छोड़कर जाना मना था। किस एक्ट के अनुसार? इंडियन एमिग्रेशन एक्ट 1859 के अनुसार चाय के बागानों में काम करने वाले मजदूरों को बिना अनुमति के बागान छोड़कर जाना मना था।
जब असहयोग आंदोलन की खबर बागानों तक पहुँची तो कई मजदूरों ने अधिकारियों की बात मानने से इनकार कर दिया। बागानों को छोड़कर वे अपने घरों की तरफ चल पड़े, लेकिन रेलवे और स्टीमर की हड़ताल के कारण वे बीच में ही फंस गए। पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया और बुरी तरह पीटा। फंसने के कारण पुलिस ने क्या किया? पकड़ लिया और अंधाधुंध पीटा। कई विश्लेषकों का मानना है कि आंदोलन के सही मतलब को कांग्रेस द्वारा ठीक तरीके से नहीं समझाया गया। आंदोलन का जो विशेष मतलब था, सही मतलब था, उसको कांग्रेस के द्वारा नहीं समझाया गया। ये कई विशेषज्ञों का मानना है। विभिन्न लोगों ने अपने अपने तरीके से इसका मतलब निकाला था। उनके लिए स्वराज का मतलब था उनकी हर समस्या का अंत। स्वराज का मतलब क्या था? उनकी हर समस्या का अंत। लेकिन स्वराज के विभिन्न वर्गों के लोगों ने गांधी जी का नाम जपना शुरू कर दिया। लेकिन समाज के जो विभिन्न वर्ग के लोग थे वो क्या कर रहे थे? गांधी जी का नाम जपना शुरू कर दिया और स्वतंत्र भारत के नारे लगाने शुरू कर दिए। और क्या किया? स्वतंत्र भारत का नारा गूंज उठा। ऐसा कहा जा सकता है कि वे अपनी समझ से परे उस विस्तृत आंदोलन से किसी न किसी रूप में जुड़ने की कोशिश कर रहे थे। क्या कहा जा सकता है कि अपनी समझ से परे उस विस्तृत आंदोलन से किसी न किसी रूप में जुड़ने की कोशिश कर रहे थे। तो हम लोगों ने अभी भारत में राष्ट्रवाद का study किया और इसका जो कुछ अन्य पार्ट्स है उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर किया जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और subscribe करना ना भूलें, साथ ही साथ शेयर करें। धन्यवाद।